दोस्तों, मैं अपने चैनल पर बताने वाला हूं कि कैसे आप आधार कार्ड को pan card से लिंक कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये आपको मैं बता रहा हूं, ये आप खुद कर सकते हैं दोस्तों। ये चाहे अपने मोबाइल पे हो चाहे आप अपने कंप्यूटर पर, लेकिन मैं आपको अपने डेस्कटॉप पर बताने जा रहा हूँ, लेकिन दोनों प्रोसेस सेम है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना वेस्टेड टाइम। और मैं एक बात और बोलना चाहता हूं दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर हैं तो मैं अपने चैनल पर वीडियो लाता हूं, ऐसी जानकारी लाता हूं जिससे आप पैसे कमा सकें, क्योंकि दुनिया में लाइफ में पैसे की अहमियत बहुत ज़्यादा है दोस्तों। अगर आप शॉर्ट वीडियो देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, लेकिन अगर पैसा नहीं कर पा रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं बहुत बड़ा प्रॉब्लम आने वाला है। तो मेरे चैनल पर है तो मैं मोस्टली वीडियो लाता हूँ पैसा कमाने के तरीके पर। तो चलिए बिना देर किए हुए मैं स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पर इनकम टैक्स आप लिख सकते हैं। जैसे ही आप इनकम टैक्स लिखेंगे, यहाँ पर देखिए यू ये यू आर एल आ जाता है। हम इसे सिंपली क्लिक करते हैं। जैसे दोस्तों इसे हम क्लिक करेंगे, हमें एक नया पेज खुलकर हमारे सामने आ जाए। अब यहाँ पर हम यहाँ पर हम ऊपर वाले को क्लिक करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इस पोर्टल पर सारा चीज़ आ चुका है। I think पूरा डिटेल यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिंक आधार स्टेटस है और लिंक आधार है, दो चीज़ें अलग अलग हैं। अगर जिसका लिंक होगा पहले से वो अपना स्टेटस चेक कर सकता है। मैं एक बात पहले बोलना चाहता हूँ आपको, जब आप आ, मैं अभी पहले आपको चेक करके बताता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों सबसे पहले हम अपना आधार और pan card से चेक करेंगे कि लिंक है कि नहीं। इसे चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर ऑलरेडी आपका लिंक होगा तो आपको लिंक करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि पहले बहुत से लोगों ने लिंक कर रखा है लेकिन वो सोचते हैं कि लिंक नहीं है, तो अपने स्टेटस को आप चेक कर लें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम pan card नंबर डालेंगे और यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे, जो मैं डाल रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर डालूंगा मैं आधार नंबर अपना। अब दोस्तों मैंने दोनों चीज़ डाल लिया है। अब मैं इसे क्लिक कर कर चेक करूँगा। दोस्तों मैंने चेक किया तो मेरा pan card aadhar card से लिंक नहीं है। देखिए यहाँ पर लिख रहा है PAN not linked with Aadhaar, please click link Aadhaar to link your Aadhaar with PAN. दोस्तों जो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, यहाँ पर जो लिंक करने का चार्ज है वो हज़ार रुपये है भारत सरकार द्वारा। और मैंने एक वीडियो पहले बना रखा है जो आपको थंबनेल दिखाई दे रहा होगा। ये थंबनेल में बता रखा है कि क्यों आधार कार्ड से pan card link करना ज़रूरी है, तो ये वीडियो आप देख लीजिएगा। चलिए दोस्तों अब हमें स्टेटस मालूम चल चुका है कि हमारा पेन आधार कार्ड से लिंक नहीं है, हम उसे अब लिंक करने वाले हैं। दोस्तों जब हमारा आधार कार्ड pan card से लिंक नहीं है तो इसके लिए अब हम आते हैं डायरेक्ट अपने होम पेज पर। होम पेज पर आने के बाद सबसे पहले आप देख सकते हैं मैं लिंक आधार से स्टेटस चेक किया है। अब मैं लिंक आधार पर क्लिक करूंगा। सिंपली प्रोसेस है दोस्तों।
बहुत से लोग बाहर मार्केट में 500-200 रुपये लेते हैं आपका लिंक करने के लिए। अगर आप चाहे तो वहाँ भी करवा सकते हैं, अगर चाहे तो खुद करके कुछ पैसे अपने आप सेव कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको करना है। यहाँ पर मैं पैन नंबर डालूंगा और यहाँ पर अपना आधार नंबर डालने वाला हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है the Aadhaar PAN link kindly complete not refundable payment हज़ार रुपये ई पेमेंट is the, यहाँ लिखा हुआ है filling the portal N S D L portal, please make your sure not refundable fee payment done mirror five other receipt. देखिए यहाँ पर लिख रहा है अदर रिसिप्ट, हमें चलान पर भी क्लिक करना है। मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, मैं दिखाता हूँ कैसे। Submit Aadhaar PAN link request e filing portal once of payment is successful. जब आपका पेन पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है, if the fees payment has been done Aadhaar PAN link through portal portal with the specified amount, please wait for four five working day the date of fees payment before submitted a request Aadhaar PAN link e filing portal. जब आप आधार लिंक के लिए जो पोर्टल पे आप सबमिट करते हैं, पूरा डन कर देते हैं पेमेंट के साथ, उसके बाद चार पाँच वर्किंग डे के बाद आपका लिंक होता है दोस्तों। तो ऐसा नहीं है कि आप जैसे करने के बाद तुरंत लिंक हो जाएगा, ये मत सोचिएगा, कुछ चार पाँच दिन टाइम लगता है। इनके स्टेप सबमिट। अब दोस्तों मैं यहाँ से अब डायरेक्ट मैं इसे क्लिक करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर फिर से मेरा पैन नंबर और कंफर्म पैन नंबर और मोबाइल नंबर मांग रहा है। आप नया मोबाइल नंबर या अपना कोई भी मोबाइल नंबर यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर दोनों जगह आपको पिन नंबर भरना है, यहाँ मोबाइल नंबर भरना है, तो मैं भरता हूँ और आपको भी बताता हूँ दोस्तों। दोस्तों जैसे ही मैंने उसे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपको हम, हम लोग आ गए हैं यहाँ पर, जहाँ पर मैं अपना ओ टी पी अब फिल करने वाला हूँ। मैं अपना ओ टी पी, मेरे मोबाइल पर ओ टी पी आया है, मैं इसे फिल करूँगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसने मेरा नाम भी शो कर दिया है। अब मैं यहाँ पर देखिए मेरा पैन नंबर भी दिखा रहा है और यहाँ पर मेरा, आ, जो आधार नंबर है दोनों दिखा रहा है। तो मैं कंटिन्यू करता हूँ यहाँ से। अब दोस्तों यहाँ पर जब आप यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर कंफ्यूज ना हो। सबसे पहली बात यहाँ पर कंफ्यूज ना हो। यहाँ पर आपको लेना है इनकम टैक्स वाला, सबसे पहला जो है इसे ही आपको सेलेक्ट करना है। तो हम आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं, मैं इसे ही सेलेक्ट करना है। ठीक है, असेसमेंट, जो असेसमेंट ईयर दिखा रहा है आप 2023 प्रेजेंट का ही ले ले। और इसके बाद आप final receipt hundred rupees, other receipt five thousand five hundred वाला ही सेलेक्ट करें आप। ओके, इसके बाद आप इसे कंटिन्यू पर यहाँ पर हम क्लिक करेंगे दोस्तों।
जैसे ही हम क्लिक करेंगे इसके बाद ये सब सारा चीज़ दिखा देगा। हज़ार रुपये आपको यहाँ दिखा रहा है। यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको सारे बैंक का आपको ऑप्शन दे देता है, आप किस बैंक से करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग या किस बैंक से करना चाहते हैं। तो आप जो भी बैंक चाहे उस बैंक को चूज़ करके, जैसे मैं अपना बैंक चूज़ कर ले रहा हूँ। दोस्तों दोस्तों मैंने अपना पेमेंट कर दिया है। अब पेमेंट करने के बाद देखिए ऐसा ही आपको फॉर्म दिखाई देगा, ऐड मेरा पूरा पेमेंट हो चुका है। ये देखिए the challan payment is successful, download the receipt. यहाँ पर मैं अब डाउनलोड कर लूँगा। यहाँ सारा डिटेल मेरा नज़र आ रहा है दोस्तों। तो इस तरह का आपको प्रोसेस दिखने वाला है। मैं इसे क्लिक भी करूँगा और डाउनलोड करने वाला हूँ। मैं इसे डाउनलोड करता हूँ। मैंने पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर लिया, मैंने इसे डाउनलोड भी कर लिया है दोस्तों। तो चलिए, आप अगर करना चाहते हैं तो आपका सिंपल प्रोसेस है, मैंने कर लिया है, आप भी कर लें, क्योंकि आप कितना भी बचेंगे, ये गवर्नमेंट है दोस्तों, कहीं ना कहीं आपको फंसा देगा। उस टाइम आप बहुत परेशान होते हैं कि मैंने ये चीज़ नहीं किया, काश मैं कर लिया होता, तो बहुत दिक्कतें आती हैं। तो हो गया, ठीक है, मैंने इसे कर लिया है। हज़ार रुपये बहुत बड़ी चार्ज है, मैं खुद कर रहा हूँ, हज़ार रुपये दे दिया, मुझे बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन मैंने खुद किया है। और मैं यही बोलना चाहता हूँ आप सबको कि आप कितना भी कर ले, अगर जिस तालाब में हैं आप उस तालाब में बच नहीं सकते। इसी तरह दुनिया है दोस्तों। चलिए, thank you. पैसा कमाने के लिए हमारे चैनल पे हमेशा आप बने रहिए।